तो हेलो गाई स्वाकत है यार सभी का PC वार YouTube चैनल पे और इंटरनेट में इस वक्त क्या चल रहा है इंटरनेट में में मतलब गेमिंग मार्केट में या फिर PC मार्केट में इस वक्त क्या चल रहा है तो इसके बारे में आज हम डिसकस कनने वाले हैं मैं कोई स्पेसिफिक एक news पकड़ के बात नी करने वाला हूँ मैं बात करने वाला हूँ all around मैं चारो तरफ घूम फिर के बात करने वाला हूँ चल ये देखते हैं आज के वीडियो में क्या है आपके लिए खास तो वीडियो को लास तक जरूर देखना और आज की वीडियो का शुरुआत हम करने वाले हैं अपने Amazon के लिंक से तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Amazon का लिंक दिया हूँ है चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप कुछ भी शॉपिंग कीजिए Amazon की नीचे लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ है और यार हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए तो बात करते हैं गाईज इंटल की पहले स्टार्टिंग में क्योंकि यहीं से हम टॉपिक को शुरुआत करेंगे और बाकी चीजों को भी घेरिंगे जो गल इंटल हम लोग सुनने हैं Z390 मदरबोर चिपसे लाँच कर चुक है जिसके ओपर मदरबोर जो है वो आने वाले होंगे उसके बाद हमको यह सुनने मारा एट कोर जो है वो स्पोर्ट हुआ जो कि मैंने अपनी वीडियों बता है भी कि इंटल का एट कोर जो है वो स्पोर्ट हुआ तो अगर यह आता है या फिर हम जो कह रहे हैं कि कॉफी लेक रिफ्रेश आएगा जिसके अंदर वो लोग कोर्स नमर अफ कोर्स बढ़ा देंगे बिल्कुल राइजन की तरह है और जो आपका आई 3 है उसके अंदर भी शायद आपको फ्रेट्स देखने को मिल जाया एक्स्ट्रा या फिर कुछ भी मतब कर सकते हैं वो अभी इतनी डिटेल आई नहीं है देखते हैं इंटल क्या करता है क्या पता दो-दो कोर्स फिर से बढ़ा दे क्योंकि इंटल आजकर खुश लग रहा है काफी कोफी लेक मुशने दो-दो कोर्स बढ़ा दिये लेकिन फिर अगर वो ऐसा करता है तो उसमें और राइजन में कोई फरक नहीं रह जाएगा एमडी राइजन में फरक रहने जाएगा इंटल की आईपीसी भी अच्छी है और कोर्स भी वो राइजन के बराबर देदेगा राइजन मतलब अमडी अमडी के बराबर देदेगा लोग अमडी खरी दिंगे क्यों तो यही बात ध्यान में रखते विए कुछ दिनों पहले निउस आई और निउस के अनुसार ये सुनने में आ रहा है कि राइजन के जो नए प्रॉइसर सुनगे 7 Nm वाले जो अगले साल आ रहे हैं वो क्या पता 12 कोर्स तक हो सकते हैं 12 से 16 कोर्स उनमें में में आपको देखने को मिल सकते हैं यानि इंटल अगर 8 कोर का में निकाल ला है तो राइजन जो है वो सीधा 12 से 16 कोर्स पहुंच गया तो अब आप यहां पे IPC या क्लॉक स्पीड की वार नहीं चल रही है अब वार चल रही है कोर्स की तो यार देखो इंटल निकालता है 8 कोर वाला CPU में स्ट्रीम अगला राइजन जो है आपको 2700 वाला जो शीरीज का है राइजन 7 जो आपको देखने को मिलेगा उसमें क्या पता आपको बारा कोर देखने को मिल सकते हैं ऐसा लग रहा है बारा कोORS तो अगर आपको वो एक 12 कोर का में स्ट्रीम CPU देखने को मिलता है तो यानि AMD ने अपने इंटल ने अपने number of course बढ़ा जैसे इंटल ने अपने number of course बढ़ा है तो वैसे राइजन यानि AMD भी अपने number of course बढ़ाने कोईश्च कर रहा है अब इस score वार से होगा क्या तो साफ सीधी बात है अगर number of course बढ़ींगे ना तो game developers का भी इनकी तरफ ध्या बढ़ान जाएगा और जो कि मुझे जातावाद दिख भी रहा है कि देखो जो नए games आएंगे ना वो पहले देखो क्या होता इंटल जो AMD वो पांट साल दे शान बैठावा था उसके जादा अच्छे processors नहीं है राइजन नहीं थोड़ा वह जितना भी किया वह राइजन न आया तो पहली बार इंटल ने अपने processors में number of course बढ़ाए तो जब Intel जैसी company जो कि क्योंकि लोग क्या कहते हैं कि अगर gaming करने तो सिर्फ Intel का लो ठीक है तो अगर Intel ही अपने number of course बढ़ाएगा तो game developer का ध्यान उनकी तरफ जाएगा कई गेम ऐसे हैं जो Intel और Nvidia को specifically ध्यान में र गेम डेवलपर ये बात जानते हैं कि Intel जो है वो पहले सिर्फ कम course के साथ टिका रहता था और अच्छी clock speed अच्छी IPC देता लेकिन अब गेम डेवलपर ये दिखेंगे कि Ryzen यानि AMD और Intel दोनो number of course बढ़ा रहे हैं तो वो game इस तरीके से develop करेंगे या आने वाले games future में जो आ लग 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 सेम रहती है यहां पर आपको वही CPU अच्छा performer करके देगा जिसकी number of course ज्यादा होंगे हाला कि एक दो factors के ओपर और depend करता है लेकिन फिलहाल बात घूम फिरके number of course पर आ जाती है तो यह सब जो है वो यह चल रहा है उपर से Nvidia आप देखो गाई एक और खबर आ कर सकता है तो एक खबर यह भी निकल के आ रही थी बीच में कि राजा कडोरी ने AMD को इसने छोड़ा क्योंकि वो AMD में इतनी opportunity नहीं देख पाए अपने talent की या फिर एक तरीके से AMD के graphic market की graphic card market में इतनी opportunity नहीं देख पाए या फिर उनका vision जो है वो AMD का ऐसा नहीं था कि वो उ आप वेगा को देखो तो वेगा काफी successful चला एक तरीके से ठीक है तो अब अगर आप एक चीज़ को ध्यान में रखो कि Intel जो है वो अगले साल निकानने वाला है अपने graphic card राजा का डोरी उनकी टीम में है AMD की तरफ से कुछ है नहीं अब देखो गाई जो बड़ी बड़ी क चलते हैं लोग एक गोल लेके चलते हैं तो राजा का डोरी का कुछ मेंने गोल रहा होगा जो शायद AMD का architecture या फिर AMD जो है वो पूरा ना कर पा रहा हो और Intel में उन्हें वो vision दिखा और Intel में उन्हें वो scope दिखा हो कि मैं उसे कर पाऊ तो में भी उन्होंने Intel इसलिए जोइन किया है और ऐसा ही कुछ जो है वो news के अनुसार आ रहा है मैंने जो कुछ websites अगरे पर पढ़ा तो उस हिसाब से यही लग रहा है तो क्या आपको ऐसा लगता है कि graphic market में एक और competitor उतरने वाल है क्योंकि देखो का इस graphic card market में उतरने के लिए Intel के पास अब जो है वो technicians के साथ सा पैसा भी है Intel को रोखने वाला कोई है नहीं मतलब जब तुम्हें पास पैसा और resources दोनों आ जाते हैं तो तुम्हें कौन रोखने वाला है उपर से Intel वो company है जिसने एंवीडिया को भीच में खरीदने की बात भी करी थी और असलमें AMD ने भी एक बर past में एंवीडिया को खरी अपना Intel तो guys यहां पर बात निकल के आती है कि पर यार जब फिर diversity थोड़ी बहुत आई की इसमें diversity आपको देखने को मिलेगी लेकिन उसका फरक क्या है उसका उसका नुक्सान भी तो कुछ है जैसे मानलो for example भी आपको g-sync monitor मिलते हैं free-sync monitor मिलते हैं अब Intel पता नहीं कौन technology technologies होंगी कुछ अपने चीज़ें होंगी तो जो गेम developers होंगी उनके पास काफी चीज़ें होंगी वैसे काम करने के लिए लेकिन पर फिर भी एक diversity बन जाएगी तो एक जो बंदा gamer है अब वो जो है वो गन्फूस होगा कि वो Intel की तरफ जाए या Nvidia की तरफ या फिर AMD की तरफ अगर for example अगर Intel कोई सच में example दे रहा हूं मैं सिर्फ monitor में कोई iSync नाम की चीज़ निगालता है जिसे उनके जो उनके ग्राफिक कार्ड और उनके जो मतलब जो monitor iSync उसकरते हैं उनके बीच में stuttering वगयरा ना हो और यह FreeSync और Nvidia के G-Sync को टक कर दें तो फिर आपकी पास च company जो है वो अपने rates जो है वो कम करेंगी क्योंकि Intel जो है वो काफी premium चार्ज करता अपने प्रवेसर के लिए और मुझे लगता वो अपने graphic card के लिए जो है वो सस्ते price में अपने graphic card launch करेगा क्या पता Intel के graphic card Intel के ही CPU के साथ अच्छा pair up करे और AMD के card EMT के CPU के साथ तो फिर Nvidia जो है वो अखेला निकल जागा side में तो देखते हैं यार क्या होता है तो मैं सिर्फ कहने वाली बाते बोल रहा हूं वो तो अगले साली बता चलेगा असल में होता क्या है तो इन सबसे आपको क्या लगता है इन सब के news जो मैंने आपको बताई है ज कि कर गाईस